दोस्तों, बिहार विधानसभा चुनाव यानी 243 सीटों पर होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले BJP एनडीए के अंदर एक बार फिर से टकराव शुरू हो गया है। आप सभी जानते होंगे चुनाव आयोग की तरफ से यह ऐलान कर दिया गया है कि बिहार के विधानसभा चुनाव कब कब संपन्न कराए जाएंगे। 10 नवंबर को इसके नतीजे आएंगे, लेकिन उससे पहले सीट बंटवारे को लेकर के एनडीए के अंदर फूट पड़ गई है। एक और घटक दल जो कि BJP से अलग होने का फैसला कर चुका है। हम आपको बताते हैं पूरी जानकारी क्या है। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपको भी लगता है कि हमारे देश में होने वाले सभी तरह के चुनाव ईवीएम से ना होकर के हमारे देश के स्वदेशी प्रोडक्ट बैलेट पेपर से होने चाहिए, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। बिहार विधानसभा चुनाव में एलजेपी का फाइनली एनडीए से ब्रेकअप हो गया है, ये जानकारी मिल रही है। बताया जा रहा है कि जेडीयू और BJP ने आपस में सीट शेयरिंग भी कर ली है, जिसके चलते एलजेपी को किसी भी तरह का भाव नहीं दिया गया। और इसी मामले पर रामविलास पासवान की पार्टी, जिसके अभी करता धरता चिराग पासवान हैं, उन्होंने इसको लेकर के बड़ा फैसला ले लिया। आप सभी जानते होंगे जेडीयू और एलजेपी के अंदर लगातार टकराव जारी था और इस टकराव के चलते बिहार के विधानसभा चुनाव ये दोनों पार्टियां एक साथ लड़ें ऐसा मुमकिन होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा था। और आखिरकार ये जानकारी मिल रही है कि अब एलजेपी ने एनडीए से अलग होने का फैसला ले लिया है, यानी कि BJP एनडीए को एक और बड़ा झटका। आप सभी को पता होगा शिरोमणि अकाली दल जो कि पंजाब की पार्टी है, उन्होंने कुछ दिन पहले ही एनडीए से अलग होने का फैसला लिया। उसके बाद अब जो है एलजेपी ने BJP से अलग होने का फैसला लिया है। उधर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और जेडीयू के रवैये से नाराज चिराग पासवान ने 143 सीटों पर बताया जा रहा है अब अपने उम्मीदवारों को चुनाव मैदान में उतारने का फैसला भी ले लिया है। BJP सूत्रों के मुताबिक कल यानी बुधवार को दिल्ली में बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर के औपचारिक ऐलान हो सकता है। BJP ने अपने प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल को दिल्ली तलब कर लिया है। जेडीयू से सारी बातचीत हो चुकी है। अगर कोई अप्रत्याशित घटना नहीं हुई तो यानी कि आने वाले दिनों में सीट शेयरिंग भी ऑफिशियली तरीके से इसका अनाउंसमेंट कर दिया जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि आखिर लास्ट टाइम पर एलजेपी BJP से अलग क्यों हुई? आप सभी जानते होंगे कि BJP जेडीयू का हाल बिहार में क्या है। बिहार में लगातार BJP जेडीयू के प्रत्याशी जब वोट मांगने के लिए जा रहे हैं, जनता उनको खदेड़ रही है, उनको भगा रही है, वोट तक मांगने नहीं दे रही। ऐसी सिचुएशन में रामविलास पासवान आपको पता है कि मौका दे करके भी पलटी मार देते हैं। कुछ इस तरह से बिहार में भी हुआ है। तो एलजेपी ने अब BJP से अलग होने का फैसला लिया है। आपकी इस पर क्या राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर।